Welcome students once again. और अब हम NCERT के NUMERICALS की सीरीज में वो सारे NUMERICALS जो सर्टेन स्पेसिफिक NUMERICALS हैं उनको हम करने की कोशिश करेंगे। और इन NUMERICALS में यह है कि ये NCERT में एक टाइप की एक ही NUMERICAL होता है, ये खास बात है, जबकि रिफ्रेशर में आपको उस टाइप के बहुत से NUMERICALS मिल जाते हैं। तो NCERT के हर टाइप का एक एक NUMERICAL बहुत जरूरी है, और स्पेशली जब लोग कंपटीशन की तैयारी करते हैं उस रिवीजन के लिए आपके लिए बहुत जरूरी है कि NCERT के आप लिमिटेड सेलेक्टेड क्वेश्चंस की आप गो थ्रू कर लें, वो आपको कम से कम NCERT की पूरी जिस्ट बता देगा, पूरा निचोड़ बता देगा। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, इन क्वेश्चंस को करने का ढंग एक ही है, आप उन क्वेश्चंस को समझिए। जैसे ही आपका वीडियो स्टार्ट हो रहा है आप वीडियो को पॉज कर दीजिए और खुद करने की कोशिश कीजिए। अगर आपसे खुद ब खुद क्वेश्चन हो जाए तो बहुत अच्छा है, परंतु यदि खुद ना हो तो मैं इस क्वेश्चन के बाद सबसे पहले थोड़ी, अ, डिस्कशन करता हूं इस क्वेश्चन की। यदि आप डिस्कशन से कर सकें के बाद क्वेश्चन कर सकें तो जरूर करें। यदि डिस्कशन के बाद भी आपको क्वेश्चन करने में कोई तकलीफ हो तो मेरे सॉल्यूशन को स्लोली स्लोली देखते जाइए। यह भी पॉसिबल है कि आपके पास कोई और मेथड हो जिससे आप इस क्वेश्चन को आप करें और आपका मेथड अलग से निकल जाए, तो उस केस में आप चिंता ना करें, बल्कि मुझे बताएं कि आपने किस मेथड से इस क्वेश्चन को किया है, मुझे भी खुशी होगी और मैं अगले वीडियो में आपका नाम देना पसंद करूंगा, आपसे मुझे भी कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए 3.4 इस क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिए। चलिए, एक ड्रंकर्ड बताया है, शराबी बताया है, जो 5 स्टेप आगे जाता है और 3 स्टेप पीछे आता है, मतलब प्लस 5 चला और माइनस 3, माने नेट चला 2, और हर स्टेप उसका 1 मीटर का है और एक स्टेप के लिए उसे 1 सेकंड लगता है, मतलब 5 सेकंड आगे 3 सेकंड पीछे, 8 सेकंड में वो कुल 2 स्टेप चलता है। इसका मतलब 4 सेकंड में वो 1 मीटर चलता है, 4 सेकंड में वो 1 मीटर चलता है। तो अगर आपको पता लगा कि 1 मीटर चलने में 4 सेकंड लेता है तो थर्-, 13 मीटर दूर गड्ढा है, 13 मीटर, तो 13 इंटू फोर फिफ्टी टू आपका आंसर गलत होगा।
क्यों गलत होगा आप इसको समझ लीजिए। देखिए क्वेश्चन ये है वो गड्ढे में कब गिरेगा, तो याद रखिए जब वो गड्ढे में बाई चांस गिर जाएगा उसके बाद वापस तो वो नहीं आएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, तेरह में से सबसे पहले पांच मीटर गायब कर दीजिए। तो पांच मीटर गायब करेंगे तो आठ मीटर आप ले लीजिए। जब तक वो आठवें मीटर तक पहुंचेगा तब तक पांच आगे तीन पीछे, पांच आगे तीन पीछे, तब तक चलता रहेगा। लेकिन आठ मीटर होते ही अगले स्टेप पे वो जैसी पांच मीटर आगे जाएगा गड्ढे में गिर जाएगा, फिर वापस नहीं आ पाएगा। इसका मतलब आठ मीटर तक तो वो आपकी पुरानी स्पीड से चल सकता है, मतलब जिसमें आप कहते हैं कि चार सेकेंड लेता है एक मीटर के, तो that means आठ इंटू चार थर्टी टू, बत्तीस सेकंड तक वो आठ मीटर की दूरी पर आएगा। उसके बाद पांच सेकंड वो आगे चलेगा, बत्तीस और पांच सैंतीस या इंग्लिश में thirty seven. So in thirty seven seconds it will, he will fall in the pit and he cannot come back. So it will require thirty-seven seconds from him to reach the pit. आइए इसको ग्राफ से भी समझते हैं। ये देखिए आपके सामने ग्राफ है। अब मैंने, हमने y डिस्टेंस पर ले लिया है पांच मीटर के ऊपर जो लेना है, और x पर हमने टाइम ले लिया है। तेरह मीटर पर हमने एक लाइन खींच दी क्योंकि तेरह मीटर हमें फाइनली टच करना है। तो पहले पांच सेकंड, पांच स्टेप में वो आगे जाएगा, ये देखिए आपके सामने चला, फिर दो स्टेप पीछे आकर दोबारा तीन स्टेप पीछे आके आठ पर आ जाएगा। उसके बाद फिर वो पांच स्टेप आगे चलता है और फिर तीन स्टेप पीछे आता है, फिर वो पांच स्टेप आगे चलता है, फिर तीन पीछे आता है, फिर वो पांच आगे चलता है, फिर तीन पीछे आता है। इतनी देर में आप देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन से कि अब वो आठ मीटर पर पहुंच चुका है। तो आठ मीटर तक पहुंचने में उसका थर्टी टू सेकेंड्स कंज्यूम हो चुके हैं। अगली बार जैसे ही वो पांच मीटर जाएगा वो गड्ढे में गिर जाएगा, ये देखिए, तो थर्टी सेवन में वो वापस आ जाएगा, गड्ढे में गिर जाएगा। इसलिए इस टाइप के क्वेश्चंस हो तो उसको जरा ध्यान से देखिए, थोड़ा समझिएगा भी क्या पूछ रहा है, कैसे करना है। थोड़ा क्वेश्चन को फिजिकली एनालाइज जरूर करा करें आप लोग। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अब देखिए ये थ्री पॉइंट सेवन पढ़ लीजिए इस क्वेश्चन को जरा, उम्मीद करता हूं आपने पढ़ लिया होगा। अब क्या है, दो ट्रेन है चार सौ चार सौ मीटर की, सेम लेंथ की, और दोनों 72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं। हमारे पास डिस्टेंस मीटर में है, आपके पास जो बाकी डेटा है वो मीटर पर सेकंड स्क्वायर में एक्सेलरेशन है और टाइम सेकंड्स में है। इसका सीधा सा मतलब है आपको स्पीड को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा और कन्वर्ट करना आपको आता है। आप जानते हैं किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में करने के लिए इंटू फाइव बाई एटीन किया जाता है। अब ए आगे है और बी पीछे है, ए आगे है और बी पीछे है, तो हो क्या रहा है, बी अचानक से सोचता है कि मैं एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर से अपने आप को एक्सेलरेट करता हूं और 50 सेकंड पूरा होने के बाद वो उसके जो बी का गार्ड है वो ए के ड्राइवर को क्रॉस कर जाता है। हमारा सवाल है बीच का ओरिजिनल डिस्टेंस इनिशियल क्या था। आइए पहले डायग्राम समझ लीजिए, जिनको समझ आ गया है वो बेशक बच्चे क्वेश्चन करें। अब डायग्राम से समझिए, ये हमारे पास ए है जो आगे है, ये हमारे पास बी है जो पीछे है। बीच की दूरी मुझे नहीं मालूम, एक्स मान लीजिए या कुछ भी मान लीजिए। दूसरी बात, सबसे पहले आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा स्पीड को, जो देखिए यहां हमने कन्वर्ट कर दिया। अब इसके आगे देखिए, इस क्वेश्चन को यहां के बाद आप दो मेथड से कर सकते हैं। एक होता है एब्सोल्यूट मोशन का तरीका और एक होता है हमारे पास रिलेटिव मोशन का। तो मैं आपको दोनों में सॉल्व करके बताऊंगा। पहले हम एब्सोल्यूट मोशन से करते हैं। अब सवाल यह है कि ए में तो कोई बदलाव आया नहीं है, ए की स्पीड फिक्स है और ए 50 सेकंड तक कितना चलेगा वो मैं आराम से निकाल सकता हूं, और बी 50 सेकंड में कितना चलेगा जबकि बी की इनिशियल वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड है वो भी मैं निकाल सकता हूं। तो जब दोनों डिस्टेंस निकल जाएंगे, दोनों को मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, जितना बी चला माइनस कितना ए चला, उतनी इनिशियल दूरी, इनिशियल दूरी उनके बीच की है। तो आइए एस ए मैंने निकाला U T which is 20 into fifty, one thousand metres, और एस बी मैंने निकाला 2250 metre, U T plus half A T square. आपने दोनों को माइनस करना है तो बीच में ट्रेन का डिस्टेंस आपके पास आ गया, S B minus S A की वैल्यू 1240 मीटर। ये ओरिजिनल डिस्टेंस दोनों का है। अब इसी क्वेश्चन को हम रिलेटिव मोशन से करेंगे। रिलेटिव मोशन में क्या होता है, आप बी गाड़ी में बैठ जाएंगे तो आपको बी की स्पीड तो लगेगी जीरो और ए की स्पीड वही लगेगी जो बी के रिलेटिव में है। अब आप जानते हैं क्योंकि दोनों की स्पीड 20-20 है तो आप बी में बैठेंगे तो आपको ए की कार स्टेशनरी लगेगी।
और ए का एक्सेलरेशन आपको नजर आएगा जो कि एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, क्योंकि वो सॉरी बी का एक्सेलरेशन एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर है क्योंकि ए का जीरो है और 50 सेकंड आपके पास टाइम है। तो आप क्या करेंगे, using relative velocity S B minus S A will be U B minus U A into T plus half times A B minus A A. अब यू बी और यू ए दोनों बराबर है क्योंकि दोनों की वैल्यू 20 मीटर पर सेकंड है। ए ए माने एक्सेलरेशन ऑफ ए की वैल्यू जीरो है, तो मेरे पास क्या बच जाएगा, half into A of B, acceleration of B into T square. T मेरे पास 50 है, आप जानते हैं, तो आपने सिंपल उसकी वैल्यू पुट करनी है, इसकी वैल्यू आ जाएगी 1250 मीटर। तो ये वो तरीका था जिससे आप इसको निकाल लेते हैं कि दोनों ट्रेन्स के बीच में डिस्टेंस क्या था। I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ आ गया होगा। आइए एक और क्वेश्चन लेते हैं इसी टाइप का। ये देखिए, अब इसमें पढ़ लीजिए इस क्वेश्चन को भी। उम्मीद है आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। अब हम क्वेश्चन पर थोड़ा डिस्कशन करते हैं। कार ए जा रही है 36 किलोमीटर पर आवर से, कार बी और सी दोनों कार ए की तरफ जाते हैं और बी और ए, बी और सी दोनों की स्पीड 54 किलोमीटर पर आवर है। चलने दीजिए। एक वक्त पर जब ए की दूरी बी और सी दोनों से 1 किलोमीटर रह जाएगी तो बी क्या सोचता है कि मैं सी के ए पर पहुंचने से पहले उसको ओवरटेक कर लूं। तो सवाल यह है कि मिनिमम कितना एक्सेलरेशन बी का होना चाहिए कि वो इसको बचा सके। इसके भी दोनों मेथड हैं, रिलेटिव मोशन भी है और एब्सोल्यूट भी है। आइए सबसे पहले हमने डायग्राम बना लिया, तीनों के बीच की दूरी ले लेते हैं, हजार हजार है। अब आप देखिए कार ए है, कार बी है और कार सी है। अब एब्सोल्यूट मोशन में हम ये समझते हैं कि सबसे पहले कि ए और सी में आप कुछ नहीं करने वाले, तो कितनी देर के बाद पहले ए और सी मिल जाएंगे और कहां मिलेंगे। अगर मैं ए और सी ने कहां मिलना ये निकाल लूं और कब मिलना ये निकाल लूं, तो फिर बी को एक काम दे दिया जाएगा कि आपने जितना ए और चला है उतनी देर में उसमें प्लस थाउजेंड जोड़ करके, प्लस हजार जोड़ करके बी को चलना है, बात खत्म। बी उतने से पहले पहुंचेगा वहां, ये कंडीशन है। क्योंकि ए और सी में आप कुछ नहीं बदल रहे हैं, इसलिए ए और सी के अंदर आप सीधा टाइम निकाल सकते हैं। तो आपने निकाल दिया। सबसे पहले हमने वेलोसिटीज को कन्वर्ट करना है, वो आपने कर दिया 15 मीटर पर सेकंड। अब इसके आगे चलें, A will meet C in time T such that, उसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि बी से उसका कोई लेना देना नहीं है। V A T plus V C T, Excel मतलब ए और टी दोनों चल मिला के हजार किलोमीटर चलना है, तो टाइम मैंने निकाल लिया दोनों का, पंद्रह प्लस दस से डिवाइड कर दिया, वेलोसिटी दोनों जुड़ जाएंगी, शुड बी चालीस सेकंड। इसका मतलब चालीस सेकंड में, अब ध्यान दीजिएगा, चालीस सेकंड में सी और ए की मुलाकात हो जाएगी। अब इसके आगे चलते हैं। अब ये देखिए चालीस सेकंड में ए ने कितना चलना है वो मैंने ले लिया क्योंकि ए की स्पीड दस किलोमीटर पर आवर थी, चार सौ मीटर। बी कितना पीछे था, हजार, तो ए चल जाएगा चार सौ, तो इसका मतलब बी को चलाने के लिए आपको चौदह सौ माने फोर्टीन हंड्रेड मीटर्स बचेगा। तो अब क्या करेंगे, B has to travel fourteen hundred metre in again forty seconds. अब आपके पास बी के लिए काम बच गया, fourteen hundred equal fifteen T plus half A T square लगा दीजिए। टी आपको मालूम है फोर्टी है, आप टी की वैल्यू पुट कर दीजिएगा, आपके पास ए का आंसर इस प्रकार से वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया। क्लियर? ये रहा एब्सोल्यूट मोशन का ढंग। अब हम इसी क्वेश्चन को करते हैं जिसमें कि आप रिलेटिव मोशन करते हैं। तो सबसे पहले हम ए और सी की बात करते हैं। हम एक गाड़ी में बैठ जाते हैं, सी में बैठ जाइए या ए में बैठ जाइए, और सबसे पहले ये स्टडी करते हैं कि वो मिलेंगे कब। तो मैं बैठ गया यूजिंग रिलेटिव वेलोसिटी, मैंने एस ए सी निकाला, मैं ए में बैठ गया और मैं सी को स्टडी कर रहा हूं। तो मेरे को अपने और सी की क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में गाड़ी है तो मुझे दोनों वेलोसिटी जुड़ जाएंगी। तो 15 प्लस 10 50, तो टी इक्वल टू चालीस सेकंड। अब मेरा अगला काम क्या है, मैं बैठ जाता हूं अब इस बार बी में, और मैं बी में से कहता हूं कि यार बी को चलना है, टोटल डिस्टेंस मेरे पास हजार है सी के कंपैरिजन में, ए के सॉरी ए के कंपैरिजन में, और स्पीड्स मेरी माइनस हो जाएंगी। तो मैंने करना है 15 minus ten T plus half A T square, पंद्रह और माइनस बिकॉज ऑपोजिट डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में वेलोसिटी तो माइनस हो जाएंगी। तो मैंने वैल्यू निकाली, उससे मेरा ए आ गया वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो जिस भी तरीके से आप इस क्वेश्चन को करें कर सकते हैं, दोनों मेथड्स में आपको आंसर वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही आएगा, और आना भी चाहिए क्योंकि दो मेथड है, क्वेश्चन तो दो नहीं है। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। तो इसके अगले वीडियो में मिलेंगे हम कुछ और NCERT के क्वेश्चंस के साथ, इसको यूज करें। Thank you and all the best.